नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को हम चेकआउट करने वाले हैं। तो जिनका ये पोर्टफोलियो है तो ये एक NRI है एंड सऊदी अरबिया में जॉब कर रहे हैं। करेंटली इनका एज है 40 इयर्स एंड मई 2020 से इन्होंने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है। तो इनके 6 साल के एक बेबी है, उनके फ्यूचर के लिए भी ये जो पोर्टफोलियो है ये होल्ड करने वाले for long term for 20 years and 15,000 का SIP भी ये करने वाले अपने पोर्टफोलियो में टिल 2025, क्योंकि उसके बाद ये फिर से वापस इंडिया में आ जाएंगे, तो तब तक अपने SIP को कंटिन्यू करेंगे ना, उसके बाद अपना पूरा जो पोर्टफोलियो उसको 20 साल तक कंटिन्यू करेंगे। तो इसका कैलकुलेशन हम वीडियो के लास्ट में करेंगे कि कितना वेल्थ क्रिएट किया जा सकता है, बट उससे पहले चेंजेस के ऊपर बात करते हैं। तो इन्होंने बताया that I will add Balkrishna Industries and Fine Organic, दोनों बहुत अच्छे कंपनीज है एंड ये निकाल देंगे HDFC Life को एंड इन्फोसिस को। अभी देखिए दोनों कंपनीज ही अच्छे एंड HDFC Life में आपको थोड़ा सा स्लो ग्रोथ इस टाइम पे देखने को मिलेगा ज़रूर, बट अंडर पेनिट्रेटेड सेक्टर है इंश्योरेंस सेक्टर एंड इन्फोसिस तो नो डाउट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है। टोटली आपका डिसीजन है आपका पोर्टफोलियो, बट मेरे हिसाब से both are good companies, Infosys is the best company. So चलिए दोस्तों अभी इनका जो पोर्टफोलियो है वो हम चेकआउट कर लेते। तो इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है 14,51,000 का एंड करेंटली पोर्टफोलियो का साइज 13,86,000 का बन चुका है, यानी कि अभी इनको हो रहा है 64,000 का लॉस एंड 4.5% का लॉस। इनके पोर्टफोलियो में टोटल 26 कंपनीज है। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास है तो ये है एफएल इंडिया। एफएल में 43,000 का इन्वेस्टमेंट है, 4% का लॉस है, बट कंपनी अच्छा एंड ग्रोइंग है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड आप एफएल को कर सकते हो। देन है एल्काइल अमाइंस 59,000 का इन्वेस्टमेंट है, 20% का हो रहा है इनको लॉस, बट ये भी कंपनी अच्छा है एंड सेक्टर में डुओपोली है। अभी थोड़ा ग्रोथ मिसिंग है लास्ट दो क्वार्टर से, बट फिर से जब ग्रोथ आना स्टार्ट होएगा तो ये कंपनी बहुत ही जल्द बहुत ज़्यादा भागने वाला है, तो कंपनी को होल्ड अप कर सकते हो for long term. Then है एशियन पेंट एंड 68,000 का इन्वेस्टमेंट है, 17% का प्रॉफिट भी इनको हो रहा है, बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंड क्वालिटी कंपनी आपने पिक किया है, तो एशियन पेंट को ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने की कोशिश आप कीजिए। देन है पॉलीकैब 46,000 का इन्वेस्टमेंट, 29% का प्रॉफिट, बहुत ही अच्छा मार्केट लीडर कंपनी है एंड ग्रोथ काफ़ी आ रहा है। एंड कंपनी का अगर पास्ट परफॉर्मेंस भी देखेंगे तो काफ़ी कंसिस्टेंट टाइप ऑफ ग्रोथ हमको देखने को मिला है, तो पॉलीकैब को ज़रूर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। देन है रिलैक्सो 51,000 का इन्वेस्टमेंट है, तीन साढ़े तीन परसेंट का लॉस है, but it is a good company and काफ़ी कंसिस्टेंट कंपनी रिलैक्सो, तो इसको भी होल्ड किया जा सकता है for long term. Then है रिलायंस एंड 62,000 का इन्वेस्टमेंट है, साढ़े तीन परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट, तो ये भी बहुत अच्छा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो रिलायंस को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी टाटा एलेक्सी, 27,000 का इन्वेस्टमेंट है, 76% का बहुत अच्छा प्रॉफिट भी इनको हो रहा है, तो कंपनी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा ग्रोथ कंपनी पोस्ट कर रहा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए टाटा एलेक्सी को होल्ड आप कर सकते हो। बट अभी अगर ऐड और करना है, एवरेज करना है, तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा वेट आपको करना चाहिए। वैल्यूएशन स्टिल बहुत हाई है, बहुत हाई कहने का मतलब ये है कि ऑल टाइम हाई पे इसका वैल्यूएशन करेंटली, ओके, तो वो चीज़ भी आपको देखना चाहिए। बट जो इन्वेस्टमेंट आपने किया है तो उसके साथ आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो क्योंकि कंपनी ग्रोइंग है।
देन इनके पास है टाइटन कंपनी, 45,000 का इन्वेस्टमेंट है, 2% का हो रहा है इनको लॉस, बट कंपनी बहुत अच्छा, बहुत स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है। आज सुबह हमने मेन चैनल के ऊपर इसको रिलेटेड एक वीडियो पोस्ट किया, तो जाओ तो उसको जाके आप देख सकते हो ज़रूर, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है कि टाइटन एक तो आप कह सकते हो ज्वेलरी सेगमेंट का मार्केट लीडर है। ओके, 100% का जो इंडिया में ज्वेलरी का मार्केट है उनमें से 32% का जो मार्केट है वो आप कह सकते हो ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर के पास है, एंड उनमें से जो चार परसेंट, सॉरी, सॉरी, छः परसेंट का जो मार्केट शेयर है वो टाइटन के पास है। ओके, तो ग्रोथ अपॉर्चुनिटी टाइटन के लिए अभी भी बहुत ज़्यादा है, तो कंपनी में कंसिस्टेंट ग्रोथ आगे भी देखने को मिल सकता है एंड क्वार्टर वन का रिजल्ट बहुत अच्छा आ सकता है, तो टाइटन को ज़रूर होल्ड करने की कोशिश आप कीजिए। देन है डिवीज लैब, 63,000 का इन्वेस्टमेंट, 17% का लॉस, बट कंपनी अच्छा and strong and quality company है, ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने की कोशिश कीजिए। देन है डिक्सॉन, 37,000 का इन्वेस्टमेंट, 18% का हो रहा है इनको प्रॉफिट, तो अच्छा company Dixon and aggressive growth हमको लास्ट ईयर देखने को मिला है, आगे भी देखने को मिलेगा ऐसा मैनेजमेंट का कहना है। मैनेजमेंट काफ़ी बुलिश है, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप डिक्सॉन को होल्ड कर सकते हो। देन है डीमार्ट एंड इधर पे 1,24,000 का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट है, तो 8% का लॉस तो इनको हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है, कंसिस्टेंट कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए डीमार्ट को भी होल्ड किया जा सकता है। देन है हैप्पीएस्ट माइंड, 45,000 का इन्वेस्टमेंट है, 16% का अभी तो लॉस है, बट कंपनी अपने काफ़ी अच्छा पिक किया है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है एंड नेक्स्ट 10 साल का टारगेट काफ़ी बड़ा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए हैप्पीएस्ट माइंड को भी होल्ड करना चाहिए। Then H D F C bank, 45,000 का इन्वेस्टमेंट है, 5% का हो रहा है इनको लॉस, कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत अच्छा एंड काफ़ी रीजनेबल वैल्यूएशन पे जो स्टॉक इस टाइम पे ट्रेड हो रहा है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी काफ़ी H D F C bank का एंड क्वार्टर वन का भी रिजल्ट आ चुका है, इसका तो इम्पैक्ट कल हमको देखने को मिलेगा बाजार में, बट लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर आप होल्ड कर सकते हो H D F C bank को। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी है L T I and recently buying इन्होंने एल टी I में की है, 3 शेयर इन्होंने खरीदा है एंड 11,000 का इन्वेस्टमेंट है। अभी तो कोई प्रॉफिट या लॉस नहीं है, बट काफ़ी अच्छा कंपनी एंड स्ट्रॉन्ग कंपनी अपने बाई किया है, काफ़ी बड़े डिस्काउंटेड लेवल पे बाई किया है, आई थिंक 48% के आसपास का डिस्काउंट होगा, तो एल टी I को ज़रूर आप होल्ड करने की कोशिश कीजिए क्योंकि एग्रेसिव ग्रोथ है, ग्रोथ जहाँ पे रहेगा पैसा वहाँ पे ही बनेगा। ओके, तो जो भी कंपनी में आप इन्वेस्टेड हो या फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट करने वाले हो तो वहाँ पे ग्रोथ को आप ज़रूर देखना कि सेल्स क्या ग्रो हो रहा है एंड प्रॉफिट क्या ग्रो हो रहा है, एंड ये चीज़ अगर डबल डिजिट में होगा यानी कि 10% और मोर देन 10% तो वो और भी बेटर रहेगा। बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर होते हैं जो कि mid and small cap companies में ही निवेश करते एंड वो ग्रोथ देखते हैं सेल्स में कि एटलीस्ट 15% तो आए, कुछ इन्वेस्टर देखते हैं एटलीस्ट 20% का ग्रोथ आए, कुछ इन्वेस्टर ऐसे भी देखते हैं कि 25% का ग्रोथ मुझे चाहिए टॉप लाइन में। ओके, तो अलग-अलग इन्वेस्टर का अलग-अलग अप्रोच होता है, बट जब 25% का ग्रोथ चाहते वो डेफिनेटली छोटे कंपनीज में ही आते हैं नॉर्मली।
तो इस वजह से वहाँ पे बहुत ही डीप स्टडी करने की ज़रूरत है। ओके, आपको मैनेजमेंट को परखना पड़ेगा, मैनेजमेंट के पास्ट परफॉर्मेंस चेकआउट करने पड़ेंगे, उनके कॉन कॉल्स जाके सुनने पड़ेंगे, पहले उन्होंने क्या बोला था एंड क्या एक्चुअली में वो चीज़ हुआ है बिजनेस में एक्चुअली में उसके बाद दो तीन साल चार साल बाद हुआ है या नहीं, तो वो बहुत कुछ स्टडी करना पड़ेगा। ओके, देन इनके पास है नौकरी, 83,000 का इन्वेस्टमेंट, 26% का लॉस, बट कंपनी अच्छा है, ग्रोइंग बिजनेस है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड अप कर सकते हो। देन है पिडिलाइट एंड 51,000 का इन्वेस्टमेंट है, 3% का प्रॉफिट है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग काफ़ी कंसिस्टेंट कंपनी, तो ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए। देन पॉलीकैब रिलैक्सो को हमने ऑलरेडी चेकआउट कर लिया है। उसके बाद है एस्ट्रल। एस्ट्रल में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है 58,000 का, 5% का हो रहा है loss, but company strong and अच्छा है, क्वालिटी कंपनी, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड अप कर सकते हो। देन है बजाज फाइनेंस 76,000 का इन्वेस्टमेंट, 8% का प्रॉफिट, बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंड बहुत ही एग्रेसिव कंपनी है लार्ज कैप्स के अंदर, तो बजाज फाइनेंस को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। देन है कैम्स एंड 59,000 का इन्वेस्टमेंट है, 18% का हो रहा है इनको loss, but it is a good and growing company. तो अगर आप 10-15 साल होल्ड कर सकते हो तो मे बी ये कंपनी काफ़ी बड़ा एंड काफ़ी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है, तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड आप कर सकते हो। Then C D S L forty seven thousand का इन्वेस्टमेंट है, 14% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। अगेन सेम चीज़ कि अगर इसको 10-15 साल होल्ड कर सको तो बिजनेस अच्छा है, क्वालिटी अच्छा है, तो लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न देने का बहुत ही हाई पॉसिबिलिटी है। But CAMS and C D S L इनका क्योंकि एक मार्केट लिंक्ड रेवेन्यू है, ओके, एक पोर्शन जो है मार्केट लिंक्ड रेवेन्यू से आता है, तो इस वजह से शॉर्ट टर्म में थोड़ा वोलेटिलिटी देखने को मिल सकता है, बट लॉन्ग टर्म के लिए दोनों कंपनीज अच्छे हैं। देन दीपक नाइट्राइट 55,000 का इन्वेस्टमेंट है, 15% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छा कंपनी एंड बहुत ही अच्छा मैनेजमेंट है। एंड जैसे मैंने आपको थोड़े टाइम पहले ही बताया कि आपको पहले के पिछले कॉन कॉल्स देखने पड़ेंगे एंड उन मैनेजमेंट ने क्या बताया था कि एक्चुअली में वो चीज़ हुआ या नहीं, वो चीज़ आपको चेकआउट करना पड़ेगा। वो चीज़ अगर देखेंगे तो दीपक नाइट्राइट ने बहुत अच्छी तरीके से पूरा किया कि इतने साल में इतना रेवेन्यू टारगेट हम अचीव करेंगे, वो टाइम से पहले ही वो अचीव कर लेते। मैनेजमेंट काफ़ी एग्रेसिव है दीपक नाइट्राइट का। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास है H D F C life and इधर पे अट्ठाईस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, उन्नीस परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। अभी देखिए पोर्टफोलियो में हर कोई कंपनी आपका हमेशा चलेगा नहीं, ओके। मेरा भी ये मानता हूँ बड़े प्लेयर्स के साथ भी ये चीज़ होता है कि अगर आप 10 कंपनी में इन्वेस्टेड हो तो दसों के दस आपको मल्टी बैगर रिटर्न नहीं देंगे, उनमें से 2-3 बहुत बड़ा रिटर्न देगा, 2-3 आप कह सकते हो ऑलमोस्ट फ्लैट ही रहेगा या थोड़ा बहुत रिटर्न देगा, एंड 2-3 ऐसा भी होगा जो कि नेगेटिव रिटर्न आपको देगा। तो पोर्टफोलियो बेसिस पे आपको ओवरऑल रिटर्न तब बनेगा जब 2-3 कंपनीज मल्टी बैगर रिटर्न आपको देकर जाएंगे, ओके। तो सारे कंपनी से मल्टी बैगर रिटर्न कमाया नहीं जा सकता है। तो H D F C life currently तो आप कह सकते हो कि फ्लैट है, बट जो सेक्टर है अभी भी अंडर पेनिट्रेट है एंड आप कह सकते हो पेनिट्रेशन जब आगे और बढ़ेगा, लोगों के अंदर अवेयरनेस और बढ़ेगा, तो मे बी कंपनी को काफ़ी बेनिफिट उस चीज़ का मिल सकता है। लॉन्ग टर्म में अगर देखेंगे तो कंसिस्टेंसी इनके प्रॉफिट में देखने को मिला है। चाहो तो होल्ड भी कर सकते हो क्योंकि एलोकेशन आपका ज़्यादा नहीं है, ओके।
बट टोटली अगेन आपका डिसीजन है। देन है आई एक्स एंड इधर पे फोर्टी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, थर्टी टू परसेंट का हो रहा है इनको लॉस, बट कंपनी अच्छा है, ग्रोइंग है तो होल्ड आप कर सकते हो। बट मिड कैप कंपनी ज़्यादा एलोकेशन आप मत प्रोवाइड करना। देन है इन्फोसिस सिक्सटी वन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, सात परसेंट का लॉस इनको हो रहा है। बट इस टाइम पे अगर देखेंगे तो ऐसा नहीं कि आईटी सेक्टर में सिर्फ इन्फोसिस डाउन है, एलटीआई भी डाउन है, हैप्पीएस्ट माइंड भी डाउन है, दूसरे जो आईटी कंपनीज है सारे आईटी कंपनीज इस टाइम पे डाउन है। बट इन्फोसिस अगर देखेंगे तो काफ़ी एग्रेसिव टाइप का ही कंपनी है। अगर आप टॉप कंपनीज के अंदर देखेंगे, टॉप आईटी कंपनीज के अंदर रिजल्ट अभी तक आया नहीं है, चौबीस तारीख को आएगा, देखेंगे कैसा रिजल्ट आता है। But it is a quality company, good company, management बहुत अच्छा है। ओके, जब किसी कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा हो जाता है तो उस कंपनी को आपको ज़्यादा स्टडी करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, क्योंकि मैनेजमेंट ही आपका काम संभाल लेगा, वो ही अच्छे तरीके से उस कंपनी को ग्रो कर लेगा। ओके, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपके लिए समझना ज़रूरी है कि मैनेजमेंट अगर अच्छा होगा तो कंपनी भी अच्छा करेगा। देन नेक्स्ट इनके पास है I R C T C, ninety one thousand का इन्वेस्टमेंट है, अट्ठाईस परसेंट का हो रहा है इनको loss. It is a good and growing company and no doubt future में अच्छा ही करेगा। बट अगेन आईआरसीटीसी में एक तो वैल्यूएशन के ऊपर नज़र आपको देना है, दूसरी चीज़ पीएसयू स्टॉक है। ओके, तो पीएसयू स्टॉक में भी एलोकेशन आप हमेशा कम रखने की कोशिश ज़रूर करना। ओके, क्योंकि गवर्नमेंट का वो जो डिसीजन बीच में आया था जिस वजह से एक दिन के अंदर स्टॉक पूरा क्रैश हो गया था दस पंद्रह परसेंट, तो इस वजह से आईआरसीटीसी आप कह सकते हो इसके ऊपर से बहुत सारे इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस कम हो गया कि गवर्नमेंट अगर फ्यूचर में फिर से ऐसा कोई डिसीजन लेता है कि हमें भी कन्वीनियंस फ़ी का पचास परसेंट चाहिए, डायरेक्टली वो मांग लेता है, तो आईआरसीटीसी का प्रॉफिट कम हो जाएगा, राइट। तो वो चीज़ मुझे थोड़ा नेगेटिव लगता है, तो इस वजह से एलोकेशन कंट्रोल में रखना। एंड मैं होता तो टाइटन से ज़्यादा आईआरसीटीसी में तो एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करता, एंड ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी डिसीजन तो आपका है। तो इन्हें जुबिलेंट फूड फिफ्टी नाइन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, चौदह परसेंट का लॉस है, but it is a good and growing company, hold आप कर सकते हो। बट अभी क्या है कि वैल्यूएशन में करेक्शन हो रहा है, क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? बेसिकली स्कैरसिटी प्रीमियम इधर पे भी देखने को मिला, जो H D F C M C में देखने को मिला है। ऐसा क्यों, मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूँ। तो पहले अगर देखेंगे तो एमसी के अंदर ज़्यादा कुछ कंपनीज थी नहीं, तो निवेश अगर करना है तो H D F C M C company था, बट उसके बाद आ गया यू टी आई, उसके बाद बिरला आ गया, तो उस वजह से जो वैल्यूएशन है वो इसका कम हो गया। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टर्स के पास ऑप्शन आ गया कि अभी वो यूटीआई में भी निवेश कर सकते हैं, अभी वो बिरला में भी निवेश कर सकते हैं। सेम जुबिलेंट फूड में कि अगर आपको फास्ट फूड में निवेश करना था पहले तो आपको जुबिलेंट फूड में ही निवेश करना पड़ेगा, बट इस टाइम पे अगर देखेंगे तो बर्गर किंग आ चुका है, दिव्यानी इंटरनेशनल आ चुका है, तो ऐसे बहुत सारे कंपनीज आपको देखने को मिलेंगे। तो वो एक स्कैरसिटी प्रीमियम हमको जुबिलेंट फूड में देखने को मिल रहा है, जिस वजह से वैल्यूएशन में करेक्शन हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है and growing company, profitable company है, सेक्टर काफ़ी अच्छा करेगा, तो होल्ड आप कर सकते हो। बट जो भी कंपनी आपके पोर्टफोलियो में ट्वेंटी सिक्स सारी कंपनी को आपको ट्रैक जरूर करना पड़ेगा कि अर्निंग कैसे ग्रो कर रहा है। ओके, ग्रोथ रहे तो ही होल्ड कीजिए, ग्रोथ अगर ना रहे एंड क्यों नहीं आया वो अगर आपको पता ना हो तो उस वहाँ से आप एग्जिट हो सकते हो। तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। तो आपको पोर्टफोलियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना इनको, एंड आपके हिसाब से कौन से कंपनी को निकाल के कौन से कंपनी को ऐड करना चाहिए इस पोर्टफोलियो में आप कमेंट करके ज़रूर बताना।
मुझे इनका पोर्टफोलियो काफ़ी सही लगा एंड जो स्ट्रॉन्ग एंड कंसिस्टेंट वाले कंपनीज है उनको भी इन्होंने ऐड किया, कुछ अच्छे मिड कैप कंपनीज को भी इन्होंने ऐड किया। बट आप ट्राई एक चीज़ ज़रूर करना कि जो भी आपके पास पीएसयू कंपनी होगा या फ्यूचर में अगर ऐड करना चाहते हो वहाँ पे एलोकेशन बहुत कम रखना। Steel, cement sector and real estate sector, मैं वहाँ से पर्सनली थोड़ा दूर रहता हूँ। अगर वहाँ पे भी आप निवेश करते हो कभी फ्यूचर में, वहाँ पे भी एलोकेशन कम रखना एंड जो हाई वैल्यूएशन वाले कंपनीज है वहाँ पे भी एलोकेशन कम रखना। For example DMart and Titan में वैल्यूएशन आपको हाई देखने को मिलेगा, एशियन पेंट में भी हाई होगा, सेक्टर का ही पी हाई होता है। बट अगर कोई ऐसा कंपनी जिसका सेक्टर का जो एवरेज पी है मान लो कि तीस है एंड वो स्टॉक सत्तर अस्सी पे जाके ट्रेड कर रहा है, तो वहाँ पे एलोकेशन आपको कम रखना चाहिए। ओके, क्योंकि जब पी एडजस्ट होगा तो आपका ओवरऑल रिटर्न कम हो जाता है लॉन्ग टर्म में। ओके, सो अभी अगर बात करें कि और कौन से कंपनीज को आप ऐड कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो में, तो सबसे पहले तो आप ट्राई ये करना कि आपका पोर्टफोलियो का जो एक मैक्सिमम पोर्शन है वो strong and large cap company में जाइए, जिससे आपका पोर्टफोलियो का रिस्क बहुत कम हो जाएगा। ओके, तो 50-60% चाहो तो आप एलोकेट कर सकते हो जो स्ट्रॉन्ग एंड या पे leading companies and consistent type performance उनका देखने को मिला है, तो वहाँ पे आप बड़ा पोर्शन एलोकेट कर सकते हो। एंड उसके बाद बाकी जो 40% होगा वो mid and small cap company में चाहो तो आप निवेश कर सकते हो। बट चाहो तो आप 60% से ज़्यादा भी एलोकेशन आप दे सकते हो लार्ज कैप में, क्योंकि टोटली आपके एज के ऊपर एंड आपके ऊपर कितने सारे लोग डिपेंडेंट है उस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना एलोकेशन देना चाहिए लार्ज कैप्स में। ओके, तो रिस्क के ऊपर पहले आपको ध्यान देना चाहिए। ओके, कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करने से पहले रिस्क को पहले देखना आपको पड़ेगा। बाकी और भी इंटरेस्टिंग कंपनीज है लाइक केमिकल के अंदर क्लीन साइंस एक कंपनी है, उसको आप स्टडी कर सकते हो। Then वीबीएल एक बहुत ही कंसिस्टेंट कंपनी देखने को मिल रहा है, तो उसको भी आप स्टडी कर सकते हो। आईसीआईसीआई बैंक एक बहुत इंटरेस्टिंग कंपनी है जो कि काफ़ी रीजनेबल वैल्यूएशन पे भी इस टाइम पे ट्रेड हो रहा है, तो उसको भी आप स्टडी कर सकते हो। बाकी अच्छे कंपनीज ऑलरेडी आपके पोर्टफोलियो में है। एंड अगर आपको स्मॉल कैप कंपनीज के ऊपर जाना है तो आप हमारा main channel guide to investing channel को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। वहाँ पे हम डेली बेसिस पे डिस्कस करते हैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट कंपनीज के ऊपर। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि इनका पोर्टफोलियो लॉन्ग टर्म में कितना वेल्थ इनको क्रिएट करके दे सकता है। तो अभी जो पोर्टफोलियो का साइज है ऑलमोस्ट तेरह लाख अस्सी हज़ार का बन चुका है। 18% का एवरेज रिटर्न अगर इनको मिले एंड तीन साल तक अगर ये होल्ड करते हैं अपने पोर्टफोलियो को, तो आफ्टर थ्री इयर्स 22.6 लाख का वेल्थ ये क्रिएट कर सकते। तीन साल हम यहाँ पे क्यों ले रहे हैं, क्योंकि इन्होंने बताया कि तीन साल तक 2025 तक ये एसआईपी को कंटिन्यू करेंगे अपना। कितने का एसआईपी करेंगे, पंद्रह हज़ार का, तो इसको कर देते फिफ्टीन थाउजेंड। तो फिफ्टीन थाउजेंड का एसआईपी अगर ये कंटिन्यू करते हैं, यानी इधर पे भी अगर इनको एटीन परसेंट का एवरेज रिटर्न मिले एंड इसको अगर तीन साल तक कंटिन्यू करे तो इधर पे सेवन पॉइंट वन नाइन लाख का जो यहाँ पे कॉर्पस है वो क्रिएट होकर आ रहा है। तो यहाँ यहाँ पे सात लाख एंड इधर पे था ट्वेंटी टू पॉइंट सिक्स लाख, तो ऑलमोस्ट तीस लाख के आसपास का जो वेल्थ है आपका क्रिएट हो जाएगा आफ्टर थ्री इयर्स। तो इसको कर लेते थर्टी लैक्स। एंड uh, उसके बाद इन्होंने बताया कि टोटल बीस साल तक होल्ड करेंगे, जिनमें से तीन साल का कैलकुलेशन ऑलरेडी हमने कर ली है। एंड उसके बाद सत्रह साल अगर और होल्ड करते हैं अपने पोर्टफोलियो को तो सेवन या फिर after seventeen years and total twenty years पाँच करोड़ का टोटल वेल्थ ये क्रिएट कर सकते अगर इनको एवरेज 18 परसेंट का रिटर्न मिले। तो सिंपल हमने क्या किया कि इनका करेंट जो इन्वेस्टमेंट है तेरह लाख अस्सी हज़ार का, वो बीस साल तक कंटिन्यू करेंगे। पंद्रह हज़ार का SIP तीन साल तक करेंगे ना उसके बाद छोड़ देंगे। जितना पोर्टफोलियो बनेगा उसको टोटल सत्रह साल तक होल्ड करेंगे, तो जाके पाँच करोड़ का जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते विथ एट्टीन परसेंट एवरेज रिटर्न अगर इनको मिले। ये जस्ट हमने राफ कैलकुलेशन की है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा जो प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.